हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल best dude में। गाइस, aaj ke is video mein हम जानने वाले हैं कि apne mobile phone ko mouse ki madad se kaise chalayen. Mobile phone ko mouse ki madad se चलाने के लिए सबसे पहले हमें एक OTG की आवश्यकता पड़ेगी और एक mouse की आवश्यकता पड़ेगी। हम इन दो चीज़ों की मदद से अपने mobile phone को mouse की मदद से आसानी से चला पाएंगे। तो गाइस, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हमें अपने mobile phone को mouse की मदद से चलाने की आवश्यकता कहाँ पड़ती है। तो doston, यदि हम mobile phone की मदद से कोई फार्म अप्लाई कर रहे हों या किसी फ़ोटो की एडिटिंग कर रहे हों या किसी वीडियो की एडिटिंग कर रहे हों, तो इन सब चीज़ों को करने के लिए हमें mouse की आवश्यकता पड़ती है। Mobile phone से इन सब चीज़ों को करने में थोड़ा कठिनाई होती है। ऐसे में यदि हम mouse की सहायता लें तो हमारा काम आसानी से हो जाता है। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो गाइस, सबसे पहले आपको एक OTG खरीदनी पड़ेगी। ये OTG आपको आपके मार्केट में 20 से 30 रुपये में आसानी से मिल जाएगी। OTG आपको अपने मोबाइल के चार्जिंग पिन के अनुसार ख़रीदना होगा। जिस टाइप का चार्जिंग पिन आपके मोबाइल फ़ोन में लगता होगा उसी टाइप की आपको OTG खरीदनी है। और फिर इसके बाद आपको एक mouse की आवश्यकता पड़ेगी। Mouse आप कोई सा भी ले सकते हैं। ये mouse हमने मार्केट से ख़रीदा है ढाई सौ रुपये में। ये हमारा वायरलेस mouse है और आप आवश्यकता अनुसार चाहें तो वायर वाला mouse भी ख़रीद सकते हैं। और ये इसका रिसीवर है। अब हम रिसीवर को OTG में connect कर देंगे, इसका प्लग इन कर देंगे OTG के अंदर और फिर इसे mobile phone को चार्जिंग वाली पिन पर लगाएंगे। OTG को चार्जिंग पिन में लगाने के बाद mouse mobile phone से कनेक्ट हो जाता है। यदि अब भी mouse mobile phone से कनेक्ट न हुआ हो तो हमें एक छोटी सी सेटिंग करनी होती है। सबसे पहले mobile phone के सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे, एडिशनल सेटिंग मिलेगा। एडिशनल सेटिंग में जाएंगे और इसमें नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको OTG connection देखने को मिलेगा। आप उसे ऑन कर देंगे। OTG connection को ऑन करने के बाद सेटिंग से बाहर चले आएंगे और फिर आपका mouse mobile phone से कनेक्ट हो जाएगा। यदि आपका mouse अभी mobile phone से कनेक्ट ना हुआ हो तो आप mouse की किसी भी की को प्रेस करेंगे तो यह आपके मोबाइल से कनेक्ट हो जाएगा। और अब आप देख सकते हैं कि mouse जो है हमारे मोबाइल से कनेक्ट हो चुका है। अब आप अपने mobile phone को mouse की मदद से आसानी से operate कर सकेंगे। वीडियो में हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।